हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज मेरे पास है Fire-Boltt की Encore Smartwatch जो कि 1799 रुपीस की है सिर्फ, और ये आती है फुल मेटल कंस्ट्रक्शन के साथ, फुल मेटल स्ट्रैप के साथ, IP67 की रेटिंग के साथ, Bluetooth Calling के साथ। तो चलिए देखते हैं कैसी है ये स्मार्ट वॉच और क्या 1799 में ये स्मार्ट वॉच वर्थ इट है अभी या नहीं। तो ये गाइस Fire-Boltt Encore के बॉक्सेस, और यहाँ पे दो कलर्स में है, दो कलर्स आगे आपको दिखाऊंगा। और यहाँ पे इस बॉक्स के पीछे आपको एक क्यूआर कोड मिलता है एंड्रॉइड और आईओएस के साथ ये वॉचेस जो है कंपैटिबल होती है Fire-Boltt की। बॉक्स के अंदर आपको ये खूबसूरत मेटल स्मार्ट वॉच मिलती है Fire-Boltt Encore, और मिलता है इनका ये मैग्नेटिक चार्जिंग केबल जो ऐसे कनेक्ट होके चार्जिंग करेगा आपकी वॉच को। ये वॉच क्योंकि मेटल स्ट्रैप के आती है तो इसके मेटल स्ट्रैप को एडजस्ट करने के लिए आपके हाथ के साइज के मुताबिक ये टूल भी आपको मिलता है जिससे आप ये स्ट्रैप एडजस्ट कर सकते हो। वॉच की यूजर मैनुअल मिलती है और कुछ फ्रीबीज भी मिलती है जिनको आप स्कैन करके इसके बेनिफिट्स उठा सकते हो। Fire-Boltt Encore Smartwatch यहाँ पे मेरे पास दो कलर में, सिल्वर और ये ब्लैक, और भी कलर्स आते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में उसको आप चेकआउट कर सकते हैं, कौन सा कलर आपको पसंद है वो आप ले सकते हो। वॉच का Design जो है बड़ा ही प्यारा है, फुल मेटल कंस्ट्रक्शन का आती है, स्टेनलेस स्टील का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है तो Build क्वालिटी अच्छी है। यहाँ पे केसिंग भी इसकी मेटल की है, स्ट्रैप भी इसका मेटल का है, और Bluetooth Calling Smartwatch होने की वजह से यहाँ पे आपको स्पीकर के लिए ग्रिल भी मिलती है और इस साइड पे आपको माइक मिलता है। Display के ऊपर जो ग्लास का इस्तेमाल किया गया है वो एजेस पे कर्व्ड है तो एक अच्छा लुक देता है, और ये वॉच का लुक आपके हाथ में जो है बहुत ही प्रीमियम आपको देखने मिलेगा, बहुत ही अच्छी दिखती है ये स्मार्ट वॉच। और IP67 dust and water resistant भी है तो आप इसको पानी में भिगा सकते हैं, इसको कुछ नहीं होता है। वॉच को Setup करना बहुत ही ईजी है, एंड्रॉइड हो चाहे आईफोन हो, दोनों के साथ ये पेयर हो जाती है। बस अपने फोन से ये क्यूआर कोड जो है बॉक्स पे दिया गया इसको स्कैन कर लो, और ये the fit application है इनका, इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लो अपने फोन पे। उसके बाद ये ऐप को आपको ओपन कर लेना है और ऐप में जो आपकी वॉच है उस पर टैप कर लेना है और पेयरिंग रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके आपकी वॉच को इसके साथ पेयर कर लेना है। इस वॉच में आपको मिलता है 1.83 इंचेस का Display. Display की ब्राइटनेस काफी अच्छी है, आउटडोर विजिबिलिटी भी अच्छी है और व्यूइंग एंगल्स भी इस Display के अच्छे हैं, आपको इसमें कोई इशू नहीं आएगा। Display के बेजल्स जो है उनकी थिकनेस को जिस तरीके से आपको देखने मिलेगी, जहां पे तीन साइड्स पे जो है थोड़ी थिकनेस कम है और बॉटम में स्लाइटली ज्यादा है बाकी तीन साइड्स के मुकाबले। इस वॉच का जो यूआई है वो बहुत ही सिंपल और इजी टू अंडरस्टैंड है। टॉप से बॉटम की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर मिलता है जहां से आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। कैमरा के शटर बटन के तौर पे इस वॉच को इस्तेमाल कर सकते हो, सेटिंग्स एक्सेस कर सकते हो। बॉटम से ऊपर की तरफ स्वाइप करने पे आपको आपके मैसेजेस देखने मिलेंगे, स्मार्ट नोटिफिकेशन के ऑप्शंस है, यहीं से आप उसको देख सकते हैं, मैसेज पॉपअप हो जाते हैं जब नया मैसेज आता है तो। राइट टू लेफ्ट स्वाइप करने पे यहाँ पे आप जो है आपके फेवरेट एप्लीकेशंस को ऐड करके रख सकते हैं, जो भी आपको ऐड करना है यहाँ से चूज कर लो और जब भी आप स्वाइप करेंगे वही ऐप आपको वहां पे मिलेगा क्विक एक्सेस के लिए। लेफ्ट टू राइट स्वाइप करने पे आपको एक क्विक मेन्यू मिल जाता है छोटा सा, जिसके अंदर रिसेंटली ओपन एप्लीकेशन आपको मिलते हैं, टाइम वगैरह और एडिशनल डिटेल्स आप देख सकते हैं, वेदर भी है। और ये जो साइड का बटन है इसको प्रेस करने पे आप मेन्यू को एक्सेस कर सकते हो, इसी से आप बैक भी हो सकते हैं किसी भी ऐप के अंदर से। लेकिन ये जो बटन है ये डिजिटल क्राउन जैसे दिखता है, पर ये फंक्शनल डिजिटल क्राउन नहीं है, मतलब इसे आप स्क्रॉल नहीं कर सकते। मेन्यू देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिस्ट व्यू आपको मिल जाता है और एक और व्यू मिलता है, लिस्ट व्यू मुझे पसंद है, और एक लैग फ्री इंटरफेस आपको देखने मिलता है, स्मूथ स्क्रोलिंग है, कोई इशू नहीं है। अब इसके Health features जो है एक एक करके हम चेकआउट कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको स्लीप ट्रैकिंग मिल जाती है, आपकी क्वालिटी ऑफ स्लीप बता दी गई है। फिर यहाँ पे आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, जिससे आप twenty four seven heart rate monitoring कर सकते हो। एसपीओ टू का ऑप्शन है जिससे आप ब्लड ऑक्सीजन लेवल चेक कर सकते हो। और यहाँ पे आपको एक ब्रीथ करके फीचर भी दिया है जिससे आप अपनी ब्रेथ ट्रेनिंग कर सकते हो। और Sports Mode की बात करें तो यहाँ पे मल्टीपल Sports Mode आपको देखने मिल जाते हैं और डेली एक्टिविटी ट्रैकिंग भी होती है, तो यहाँ पे आपकी कैलोरीज वगैरह सब ट्रैक होती रहेगी। और जो एक्सरसाइज मोड्स है इसमें आप देख सकते हैं वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग वगैरह सारी चीजें आपको मिल जाती है। तो जो चाहिए या जो भी कुछ आप कर रहे हो उसको इजीली ट्रैक कर सकते हो इस वॉच की मदद से। एडिशनल फीचर्स भी बहुत सारे दिए हुए इस वॉच के अंदर, जैसे आपका लोकल वेदर जो है ये आपको बता देगी विद वेदर फोरकास्ट। कैमरा के शटर बटन के तौर पे भी इसको यूज कर सकते हैं, ब्लूटूथ रिमोट के तौर पे। फिर आपको टाइमर मिल जाता है, अलार्म क्लॉक मिल जाता है, म्यूजिक प्लेयर मिल जाता है जिससे आप फोन का म्यूजिक जो है वॉच से डायरेक्टली कंट्रोल कर सकते हो। स्टॉप वॉच, फ्लैश लाइट और फाइंड फोन जैसे यूजफुल फीचर्स भी है और कुछ गेम्स भी दिए आपके टाइम पास करने के लिए। इस वॉच में आपको Bluetooth Calling मिल जाती है जिसमें आपको recent call list, dial pad मिल जाता है ताकि आप डायरेक्टली किसी भी नंबर पर डायल कर सके। और फिर कॉन्टैक्ट्स का ऑप्शन है जिसमें कॉन्टैक्ट मैंने सेव किया हुआ है, उस पर कॉल करके देखते हैं इसकी वॉल्यूम लाउडनेस कैसी है।
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें।
तो जैसे आपने देखा गाइस और जैसे आपने सुना, यहाँ पे कॉल क्वालिटी जो है काफी अच्छी है, लाउड एंड क्लियर है। नॉइजी एनवायरनमेंट भी आप कॉल ले सकते हैं इस वॉच से। अब इसके एप्लीकेशन के फीचर्स देख लेते हैं हम लोग एक एक करके। ये आईफोन है मेरा, आप लोग पूछते हो आईफोन पे पेयर होगी कि नहीं होगी, तो आपको आंसर मिल चुका है। यहाँ पे टुडे करके टैब दिया हुआ है जिसमें आपके जो हेल्थ डेटा है वो आपको देखने मिलेगा। अभी एसपीओ टू मैंने मेजर किया था तो वो यहाँ पे दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो सिटी है उसमें आप कहाँ पे वॉक कर रहे हो, क्या कर रहे हो, तो जीपीएस का पूरा मैप आपको बना के दे देगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग्स मिल जाती है आपकी वॉच की, और यहीं से आप जो है बहुत सारी चीजें कर सकते हो। वॉच मिल नहीं रही तो फोन से भी वॉच को आप ढूंढ सकते हो, फेवरेट कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हैं। और लास्ट में यहाँ पे अगर आपके पास आईफोन है तो आपको एप्पल हेल्थ का ऑप्शन मिल जाता है, डायरेक्टली सिंक्रोनाइज हो जाएगी। एप्पल वॉच जैसे सारा डेटा लोड करती है आपके फोन के अंदर, सारा डेटा सिंक्रोनाइज करती है, वैसे ये भी करेगी। हेल्थ डेटा की बात कर रहा हूँ। और सेम चीज अगर आपके पास एंड्रॉइड फोन है तो गूगल हेल्थ का भी ऑप्शन आपको मिलता है। तो है ना दोस्तों, काफी कमाल के फीचर्स Fire-Boltt Encore के अंदर। और ये जो स्मार्ट वॉच है इसमें आपको मिलती है 230 एमएच कैपेसिटी की Battery, जो इसको 10 डेज का स्टैंड बाय टाइम देती है और अप टू 5 डेज की Battery Life भी देती है। और प्राइस मैं आपको बता ही चुका हूं पहले, इस वॉच का जो प्राइस है इट इज ओनली 1799, Amazon पे अवेलेबल है, फायरबोल्ट की वेबसाइट पे भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, परचेस करना चाहे तो कर सकते हैं। आपको कैसी लगी फायरबोल्ट की एनकोर स्मार्ट वॉच मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.